अब यहां वैडरी गुट आफटूट तो अल अफियो गर्मिया आती नहीं है कि सकीन के साथ बहुत-सारे इश्ब बहुत-सारी प्राब्लम सुरू हो जाती एं खास करके लड़ीकियों के साथ skin tanning होना शुरू हो जाती है, skin पर rashes हो जाते हैं, wrinkles जल्दी पढ़ने लगते हैं, aging जल्दी आने लगती हैं और भी ऐसी काफी सारे issues होते हैं जो हमारी skin के साथ होने लगती है specifically जब हम sun में बाहर निकलते हैं और गर्मी से हमारी skin जुलसने लगती है तो क्या कर सकते हैं, आप कैसे अपनी skin की care कर सकते हैं, कैसे रख सकते हैं, खुबसूरती के साथ अपनी खुबसूरत वचा यानि कि अपनी खुबसूरत skin का खयाल In short, क्या tips हो सकती हैं आपके लिए, जो आपकी skin care के लिए अच्छी हो इन गर्मियों में, ताकि आपकी skin जल्दी से जुलसे नहीं, बिल्कुल fresh, hydrated और cool feel थरे तो क्या tips हो सकती है, इसके बारे में बात करेंगे अपनी नाचिरोपैथ पायल सेना के साथ, पायल जी बहुत-बहुत सफागत है जैसे कि मैंने कहा पायल जी कि काफी सारी skin problems हो जाती है, सबसे बड़ी problem है skin tanning की, तो कैसे इससे बचा जाए, it's very important बहुत सारे लोग sunscreens का इस्तमाल करते हैं, लेकि मैं चाहती हूँ कि sunscreens apply करने के अलावा कुछ ऐसा नुस्खा या कुछ ऐसी जाने, जिससे कि sun tanning हो ही ना, क्योंकि very important है कि जो चीज, जो problem है उसे जड़ से खत्म किया जाए, skin tanning ना हो, इसके लिए क्या किया जा सकता है देखे, reason यह है कि majority में ध्यान दीजे, आप जैसे क्लाइन से हमारे sunscreens यूज कर रहे हैं, बिल्कुल proper sincerely यूज कर रहे हैं, और करने के बावजूर भी वो proper tan भी दिख रहे हैं, तो why, what's the reason behind this? reason के बारे हम बात करेंगे और जानेंगे कि क्या remedy हो सकती है, उसे पहले अपेक्षा से बात करते हैं, जिन्होंने UK से हमें काल किया है, जी अपेक्षा, very good afternoon, क्या पूछेंगे आप, good afternoon, both of you, good afternoon, yeah, tell me, what's your question? my question is, my hair is so dry and it's fall too much, okay, so what shall I do to stop the falling hair and the growth, for the growth? okay, be online will tell you the solution, पायली जानना चाहते हैं, बाल बहुत टूटते जड़ते हैं और बहुती ड्राइ हैं, तो क्या कर सकती हैं? कि इनका जो question है, वहां के climate के हिसाब से है, ठीक है, और इनके बाल ड्राइ भी होंगे, और साथ में color भी इनका different होगा, तो यहां पे जो हीना लगेगी, हमारा शो यहां पर नहीं आ रहा होगा, तो इसलिए इनको शो के बाद डारेक्ट करके इनको समझा, बता दिया हैंगी, बालचड और नागरलो था, मिला करके इनकी हीना तयार होगी, जो थोड़े से दूद और थोड़े से दही मिक्स होगी, उसका मिक्चर इनको यह लगाना होगा, तो यह वहां के climate के हिसाब से इनको बहुत सूट करेगा, क्योंकि इनको इनको बहुत सूट करेगा, तो जब यह हेर पैक लगेगा, और वहां पर भी तेल सरसों वाला लगेगा, कॉमिनेशन इसका यही जाएगा, और शैंपू वह भी हर्बल जाएगा, तो यह तीनों चीज़े जब हम इनको डिरेक्ली अलग से बताएंगे, तब यह अपना अप्लाई करेंगे, तो इनके ब बात करेंगे जिन्होंने अंबाला से हमें काल किया, जी परमजीत, फरमजीत, घुड अप्रनून, बताईए क्या पूछेंगे, हलो, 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 हम आपको सुन पारे सवाल बताईए, अभी रचना है हमारे साथ फोन लाइन पर, जी रचना, हलो, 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 हम जी मेरे को यह पुछना है मेरी हातों के जो टिक्त हैं उन पे पानी से हो जाती है किन निकलने लगती है अपिर फिर जलन और वगेरा सब हो रही है एज कितनी है आपकी पानी में थोड़ा सा भी काम करती है पानी में जैसी उंगलिया जाती है तो स्किन इरिटेटेड फील करने लगती है देखिए यह एक ऐसी प्रॉब्लम है थोड़ा सा आपको इस पर डॉक्टर से कंसेंट करें और दूसरा जो हम रेमेडी आएगी यहां पर जो रियली वर्क क करेंगी कि इस चीज से इफेक्ट पड़ेगा वह है द्रहत कुमारी मतला मींस अलोवेरा का फ्रेश घुदा थोड़ा सा थंडा करके उसमें आप मिला दीजेगा नारियल का तेल और जब दोनों को बीट कर लिजेगा तब उसमें आप डाल देजेगा पेंच आप डेसी कप कि आपका थोड़ी से ठंडक मिल रही है और फिर इसको आप कांटीनियू करते रही है इसे आपको रिलक्स लेगा ओके तो काफी दिन तक आपको करना है थोड़े दिनों बाद आप इसमें जरूर एफेक्ट नजर आएगा आपको अभी बात करेंगे निकिता के साथ जी नि अधिक सबसे पर में आप से यह वोलना जाते हैं कि आप मुझे बहुत अच्छी लगते हैं थांक यू सो मच कॉंपलिमेंट ऑफ दे डे है मेरे लिए विताईए और मेरा कुछ्टन ये है कि मेरा कुछ्टन ये है कि गर्मी में हम लोगे अपर लिप्स निपर बहुत पज अपर लिप्स निपर बाइब कराते हैं कि कराते हो ने की कराते हो में अचा बिना थेडिंग कर दार को जाता है इसे ऐसे गर्मियों में जोसे पतीने से हो जाते हैं समर्स में इनके अपर लिफ ब्लाक हो जाते हैं और ड्राय हो जाते हैं भटने लगते हैं इन्होंने का तो क्या कर सकती है Nikita आप एक मुस्टरेजर बनाईए केले का थोड़ा सा पकावा केला मैश करके उसको फ्रिज में रख दीजिए थोड़ा सा ठंडा होना ज़रूरी है डारेक नहीं लगाईए थोड़े से पके केले में शेहद में ला दीजिए और उपर से नीबू डालेगा बेस खटा मत कीजिए उपर से नीबू डालके उसकी मसाज टिप से करिए और एवरी डे करिए जब मसाज कीजिए उसके बाद आईस ट्रीट्मेंट जरूर दीजिए कोई भी बर अफको लेकर रब कर दीजिए इससे आप दीरे दीरे फील करें कि पहले तो ड्राइनस कम होगी जब ड्राइनस कम होगी तो हाँ कालापन भी कम होगा अब लटिका है हमारे साथ जिन्हों ने डली से में कॉल किया है जी लटिका अब लटिका जी सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है अपने टीवी सेट का वाल्यूम प्लीज स्लो कीजिए उसके बाद बताईए क्या सवाल है आपका लिए में नमस्ते मैं अपने हजबन के बारे में पूछने चाहती हूँ कि उनका फेस ना मतलब पहले बिलकुल साफ था तो उनका फेस के आइस के चारों तरफ ना ब्लैक ब्लैक होने लग जा गा जब डॉक्टर को दिखाया तो उनने ने कहा कि जो हैर में डाई लगा रहे अब कोई हर्बल कलर लगाते हैं लेकिन फेस काला ही पड़ता जा रहा है एक छोटा सा पॉइंट इसमें ही होता है बाइनुटली अबसर्व करेंगा जब आपने डाई लगाया कलर लगाया है वोटेवर आपने अपलाई किया नौर्मली आप वाश करेंगे तो सर नहींचे करेंगे समित हाँ कैसे वाश करेंगा आपको ध्यानी नी जाएगा जब आप वश करें तो वह पानी जो आपके चेरे पे आ रहा है थोड़ा सा पानी आता ही है फेस पे आईब्रोस पे वह इतना डैमेज करता है कलर को इसलिए बार बार वोला जाता है कि कलर डाई टोटल तो वह जो आपकी यहां पर आईगा आईब्रोस वाइट हो जाएगी फेस पर चेहरा डार्क हो जाएगा अब उस पर कोई नेश्वल च और उसके अंदर पपीते के गूदे को मिला के थोड़ी दरी उसकी मसाज कर दीजे ताकि जो भी कालापन इसके ने अबसर्व किया उसके थू बहार निकल जाए और यह दो टिप्स आप करेंगी तो यह चीज आप ऐसा ना सूची कालापन निकले गा नहीं मुलतानी और और आपके हस्बिन के चहरे पर इस जो रेमिटी है उसको अपनाने के बाद हम बात करें से स्किन टानिंग के बारे में स्किन टानिंग ना हो इसके लिए क्या होबल रेमिटी को फॉलो किया जा सकता है स्किन टैंग ना हो तो इस सह में अचा मसाच चाहेंगी क्यालोested एक सरफ किला और डारियव का आएगर नारियल पानिग है और के सीक aims होता है केले को देख लेना कि कैसा है हलका सकालपन, साथ में घिसने के बाद उसमें शहद मिलाना होगा और जितना केले का पेस्ट बनेगा उसका आधा शहद होगा और बीट कर दीजे, बीट करने के पाद उसमें आप दूड डाल दीजे दूड डालने के बाद एक दम आपको ऐसा फील होगा इसकी मसाज आटवर डारेक्शन में इस तरह ऐसे करिये कि मैल्ट पूरा पूरा पैस्ट आपके पैस्ट इसकिन के अंदर चला जाए अब आप इसो चुचेंगे इतना मैट्यल इसकिन में कैसे जाएगा जाता है इस डिपेंड किया है किसी आपकी मसाज है त्री फिंगर आग स्किन केर के लिए जिसके बारे में बात करेंगे लेकिन इस चोड़ इसे ब्रेक के बाद सो स्टेट यूदन कीप वाचिंग कॉल पाके कर्मियों में जब भी घर से आप बाहर निकलते हैं तो इस वेरी इंपॉटन की साथ में कुछ ना कुछ चीज़ें अपने साथ लेजाएं बैग में क्या चीज़ें आप क्यारी कर सकते हैं, किस तरह से अपनी स्किन की देख भाल कर सकते हैं, ताकि आपकी स्किन एकदम हाइडरिटेट फील करें और फ्रेश फील करें, इसके बारे में पायल जी के साथ बात करेंगे, लेकिन उसे पहले पूजा है हमारे साथ वो लाइन पर, ज पूजा हो सकती है इसकी और साथ सत कैसे सहताया जा सकता है, पूजा ये लाइन आपके पहले नहीं थी और अब हो गई है, तो कोई टेंशन मतलीजे, बिल्कुल हट जाएगे लाइन, सिर्फ आप ये नियम बदा लीजे, कि एवरी डे आपके फेस पे, फ्रूट में फेशल प्रूट फेशल प्रॉपर फेशल नहीं होगा, बस 10 मिनिट्स के एक मसाज बना लीजे, कि हमें करनी है, तो उसका सिंपल फॉम्ला आपके पास जाएगा, कि आपने जसे आलू को कद्दुकस किया, मैश कर लिया, और उसके दो गुच्छे बना करके उसको पेस्ट की तरह पी नोस पे रब करिए, एक पांच मिनिट्ली आप यह कर दीजे, और जब आलू का कलर चेंज हो जाए तो उसको हटा दीजे, उसके इमिटेट बात पापीते के छिलके के जस नीचे का जो हिस्सा होता है, उसको पूरा ऐसा कदुकस की छिलका भी घिस जाए, उस चिलके में पूरा नीवू मिला दीजे, अब क्रॉस हेंड करके लाइक इस, इसकी मसाज कीजे और ऐसे करके, एवरी डेए इसकी मसाज करिए और सोते समय एक बदाम घिसके सिर्फ उस लाइन के ओपर लगा दीजेगा, जिसको मार्निंग में दही जाटाईगा, अगर आप यह सब हरवल नहीं कर सकते हैं तो बेसन से बाल दुए है, बेसन से बाल बहुत मस्त रहता है, बोल बनाके लगा दीजे, लिव इट फॉर 10 मिनिट, 10 मुसकत पानिस हो दीजे, अब रही की बात तो आप एक उयल कौन सा करे तो आप एक उयल जो हम बताते हैं सरसो के तेल में मेथी पीस के चाहन करके करी पता का पाउडर काफी अच्छा सा फ्रेश, आप मार्केट से लिएगा पीस के चाहन के मिला दीजेगा, इस पेस्ट को थूप में रग तीजेए, इस पेस्ट में चार चमर्ज दही में लाके बेटी के बालों में तीन दिन मसाज की जिए हफते में, आप देखिए ऐसे करते करते बालों में इतना स्टेंथ हा जाएगी को कि यह इतनी चोटी है और 13-19 ऐसा मिरेकल होता है रूट सूर सा हमस का तो बहुत ही अच्छा इफ्ट आ जाएगा, चलिए अभी अंजली अमसे बात करेंगी जिन्होंने डेली से में कॉल किया है, जी अंजली जी बताईए क्या सवाल आपका अप दोनों को अधनून बताईए इसा क्यों आपने ऐसा कुछ हुआ है कि रोथी बालों एसे ही है का कर सकती है तो इंक बालों में वाल्यूम लाने के लिए और उनका डॉइनेस कम करने के लिए देखिए कोई बात नहीं, जब जागे तब सवेरा, है कि नहीं, अभी तक कोई केर नहीं होई होगी, अपनी घर गरस्ती में, बच्चे में, सब चीजे इनकी ऐसे होते होते हैं, धीरे-धीरे बढ़ता चला गया, अब आपको बैक पे ध्यान गया, तो अभी भी अगर आपके तेल में फेट लीजिए उसकी, और बहुत सौफ हैंच से मसाज कीजे, हफते में तीन बार, एक मसाज आपकी यह हो गई, और अगर आप फील करती है, तो मोटे आमले को पीस करके, उतनी मेंदी में मिलाके, हफते में दो बार लगाई और पानी मद डाली, इसमें दही से गो पर दो वर होने लगेगा, पर मिनिममम इसको, मिनिमम वन तक ज़र कांटीनू करेंगा, वर हिना इन वन एंड टोल ऐली इन वन अप, अभी एक और कालर हैं से मानिका बात करेंगे, इसमग, जी मानिका, हलो, हलो, मानिका, जी माम मेरे गर्मी की मौसम में में, माम बेस पिल निकल आते हैं और मैं आंख के नीचे नाख के नीचे इनको कुछ कि आपके नाख के पास ब्लाक एच और एक सेप को पानी उबाल करके मैश कर लीजे और इसको ठंडा कर लीजे चिलका उसका जरूर घिस दीजे को उसके अंदर उसके बाद एक लेप लगाईए तुलसी की पती में नीवू का रस मिला के पूरे चेरे को ग्रीन कर दीजे ठीक है आपके पिंपल्स वाली प्रॉब्लम है उसके उपर सेव रख दीजे और टीशू पर से ढांक दीजे आदे घंटे बाद सब चीज रब करके दो दीजे इस ओ बीट करिए फुल नाइट दीजे नेक्स मॉर्निंग एक सावन बन जाएगा इस सावन का ऐसे से रब कीजिए फिर अगें उसको रख दीजिए उसमें पर वो सोप कवर ज़रूर होना चाहिए खुला ना रहे है इस सोप को आप एवरी डे कम सकम तीन बार इसे चेहरा दो य लेगिन इस छोड़े से ब्रेक के बाद तो कहीं मत जाएए देखते रहिए प्रग्या जो आपको मिलाए बहतर आप से हमारी स्किन का खयाल रखने में आने कि स्किन केर में हमारी डायट भी बहुत इंपॉटन डोल अदा करती है अगर हम एक अच्छी डायट लेते हैं तो उसका एफेक्ट हमारे चेहरे पर कहीं न कहीं नजर जरूर आता है स्किन के लोव में और साथ साथ आपकी स्किन की केर में भी पाहल जी जैसे कि मैंने केसे तरह से पहले की स्किन केर के सकती धर inn जुलlingen यह पट चारी प्रॉब्लम्स में हो तो तो प्या किया जा सकता हutor इसके लिए हमाओ को एक बड़ा मस्त थभी एक ही बहुत हुँ प्स मे जब तर्बूज का रस निकालेजे, लाल हरा दो रस हो गया आपके पास, अब एक नीम की पत्ती की छोटी पत्ती का रस वो भी बहुत ज़रोरी है, तो यह आपको तीन रस तेयार हैं, और उसको कवर्ड का दीजे, कवर्ड होना बहुत ज़रोरी है, आप जब टाइम मिले, इ कुछ हो नहीं रहा है, ऐसी है, जो बहुत थक जाते हैं, काफी दिन तक फालो करना है, तो इसको टाइम टेकिंग वाला मामला, आपको टाइम देके ही समझ में आएगा, इसको थोड़ा से रेगलर करके देखिए, पोर्स बंदोंगे इसे, इसके इसके इतना कूलिंग एफ अगर आपको एसी फिलिंग होती है, वैसे ऐसा नहीं होता है, कोई भी मित ना रखे निवू के बारे में, लोग सोसते हैं, नहीं डारेक नहीं लगना चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर आपके साथ में फूट्स और रूट्स और हर्प्स लग रहा है, तो पहला निवू हमारे हर्बल कस्मेटिक्स का सबसे बड़ा बेस्ट है, तो आप मेरे हिसाब से, अगर आप निवू के साथ में दही मिला रहे है, ठीक है, और उसको लगाईए, लगाना है, और आप हर्बल शैंपू में तो सिंपल फॉर्मला है, रीठा, आवला, शीका काई, कि ज जो स्कैल्ब है, वो ओईली है, जिसकी वज़ा से डैंटरफ है इनके सर में, और इनके बाल बहुत जादा गिर रहे हैं, तो क्या कर सकते हैं, डैंटरफ की वज़ए से इस सारी प्रॉब्लम्स हो रही है, अगर आप सिंसरली 15 डेस में एक नियम बना लीजे, तीन-तीन दिन आपने नारियर के तेल में देशी कपोर मिला के और थोड़ा से नीम की पती का रस, या फ्रेश नीम भी डाल सकते हैं, तीन दिन आपने ये किया, फिर अगेन उस पर आ गए, नीम बना लिया, तीन-तीन दिन करके आप पूरा इस मन्त को पूरा कम्प्लीट करिए, आपकी ड अब मार्केट से जोग आटा मंगा लिजिए उसमें हली डाल लीजिए, ठीके और उसी में डाल दीजिए, थोड़ी सी मुलता नहीं मिटी, इस पाउडर को रख लीजिए, आप जहां जानी ले जाईए, और जहां आपको फेस दोना है, बस पानी मिला के छोड़ दीजिए ठीकेट से जोड़ी देर, और उसके मसाज करके दो दीजिए, बस, नेक्स टेसमेस हमारे पास है, इनके बहुत जादा हेर फॉल हो रहा है, बालों की लेंथ भी बहुत कम है, तो क्या कर सकती है, हेर फॉल बहुत जा रहा हो, देखे, बहुत सारे रिजन्स होते हैं, और हम आपको इंस्टेंट बता रहें, इसमें आपको क्या करना चाहिए, थोड़ा सा बाल चड़ पॉडर को दही मिलाकर, बालों में चांद की सेंटर में लगा दिया, एक तो आपनी यह कर दिया, इस समय आइलिंग ना करिए, जब बहुत बाल जढ रहे हो, यह ना करिए, और ही पॉड़ा जब बालों को लूज कर रहे हैं, यह ना कर सकते हैं, आपको लगता है, यह तो है कई बार इस सीज को पोजेशन में आ जाता है, लेकिन आपको क्या करना है, आप सिंपल मसाज करेंगे, अलोवरा की गूदे में थोड़ा सा रोगन बदा में लाएंगे, पिंच रीना प्लस आमला प्लस शेका काई की फलिया, इसके पानी की मेंदी लगाईए, इससे आपको शुरूर अंतर पड़ेगा, नेक्स टेसमस हमारे पास है रीना का जो 28 एर्स की हैं, और इनके बाल ग्रे हैं, क्या कर सकते हैं, बाल ग्रे हैं, चुकंदर पीसी है, च्छानी है उसे मेंदी मिलाईए, और उसमें लास्ट में हाइबस को शार पास डाल दीजे, और एक चंबच कॉफी पॉर डाल, आंत में लास्ट में चीनी डाल दीजे, उसका गोल बना के लगा दीजे, और जितना ज़्यादा लगाएंगे हर बल का तो फॉर्मला है, इस मेंग्सिमम पॉसिबल, आप खुब लगाईए और हर बार शेंपू मत कीजिए, आपके बाल देखे, क्या कॉपर सा शेड आ जाएगा, चलिए, अच्छा सा शेड आ जाएगा, विच इस वेरी गुड, सुवन का समेस है, इनके चेहरे पर पिग्मेंटेशन हो रहा है, क्या कर सकते हैं, पिग्मेंटेशन के लिए अगेन नारियल का पानी आपको बहुत सूट करेगा, कॉटर में भीगो के अगर आप ऐसे से रब करें, चाहें आइस बना के रब करें, पाकी पानी पीलीजे, थोड़ा सब बचा लीजे, और साथ में केले की मसाच इस सीजन में बहुत सूट करे और साथ में आपको अगर आपकी नोस के ऊपर खटी चीजे लग रही हैं, मौसमी की नोस अंता कोई भी चीज आप रेगुलर लगा रही हैं, तो पहली बात तो होगा नी, ऐसा ध्यान नहीं जाना चाहिए कि ब्लेक हेट्स हैं, क्योंकि अगर वो रेगुलर निकल रहे हैं आप खटी चीजों की मसाज करते ही रही हैं, तो खटी चीजों की मसाज करने से काफी हद तक ब्लेक हेट्स कम हो जाते हैं, पायल जी आपने बताए सारे सॉल्यूशन्स और यह बताए कि स्किन केर किस तरह से की जाएं समझ में, इसके लिए आपका शुक्रिया, थैंक यू